क्या आपको पता है सिक्स क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट के लिए एसबीआई का एक Scholarship प्रोग्राम है, जिसका नाम है SBI Asha scholarship program. जिस Scholarship पे यानी स्टूडेंट्स को सालाना फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के Scholarship मिलता है। इस Scholarship के लिए कुछ क्राइटेरिया यानी कुछ एलिजिबिलिटी है, यानी तीन कंडीशन है। जो पहला कंडीशन है वो ये है कि स्टूडेंट सिक्स क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास के बीच पे होना चाहिए। जो दूसरा कंडीशन है वो ये है कि स्टूडेंट्स की लास्ट ईयर की मार्क मिनिमम 75 परसेंट होना चाहिए। और तीसरा कंडीशन है एनुअल इनकम तीन लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर आपका तीन लाख से ज़्यादा इनकम नहीं है एनुअल इनकम, अगर आपका लास्ट ईयर के मिनिमम मार्क्स 75 परसेंट है और आप सिक्स क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास के बीच में पढ़ते हो, तब आप ये Scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब बात करते हैं कि इस Scholarship को अप्लाई करने के लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। वो जो डॉक्यूमेंट्स क्या क्या है या दोस्तों, तो डॉक्यूमेंट्स पर पहला जो डॉक्यूमेंट्स है वो ये है कि आपका लास्ट ईयर की मार्कशीट आपको देना होगा, साथ पे आपको एक आईडी प्रूफ देना होगा जिसके लिए आप वोटर आईडी कार्ड या फिर आधार कार्ड दे सकते हैं। जो तीसरा डॉक्यूमेंट्स है वो ये है कि करंट ईयर के आपका एडमिशन प्रूफ यानी आप अपना इंस्टीट्यूट के कोई आईडी कार्ड या फिर आप एडमिशन लेटर भी दे सकते हैं। इसके साथ साथ आपको इंस्टीट्यूट की फीस रिसिप्ट भी देना होगा और साथ में आपको अपनी बैंक डिटेल्स देना होगा जिस बैंक पे आप अपना Scholarship लेना चाहते हैं। और इसके साथ साथ आपको एक इनकम प्रूफ देना होगा जिसके लिए आप इनकम सर्टिफिकेट या फिर आप फॉर्म सिक्सटी ए दे सकते हैं। और अगर आप चाहे तो आप अपने फ्रेंड्स की सैलरी रिसिप्ट भी दे सकते हैं और इसके साथ साथ स्टूडेंट्स की एक फोटोग्राफ भी देना होगा। जी हाँ दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि आप कैसे SBI Asha scholarship apply कर सकते हो। कंप्लीट प्रोसेस आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे ऐसा ही इंटरेस्टेड वीडियोस आता रहता है।
SBI Asha scholarship apply करने के लिए आपको इस पेज पे आना होगा। ये लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर भी मिल जाएगा। इस पे आप अप्लाई now पर क्लिक करेंगे। इस पे आपको पहले रजिस्टर करना होगा तो आप रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। इस पे आप स्टूडेंट्स का फर्स्ट नेम, लास्ट नेम डालेंगे, एक मोबाइल नंबर डालेंगे, यहाँ पे पासवर्ड डालेंगे जो भी आप रखना चाहते हैं। यहाँ पे आप पासवर्ड दोबारा से डालेंगे कंफर्म करने के लिए। इसके बाद रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। आपके नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी डालकर वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने Scholarship स्कीम आ जाएगी। आप स्टार्ट एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे। इस Scholarship में अप्लाई करने के लिए तीन कंडीशन है, तो वो, वो यहाँ पे पूछी गई है कि आप सिक्स से लेकर ट्वेल्व क्लास पे आते हैं, यस करेंगे। आपके लास्ट क्लास पे सेवेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा मार्क आए हैं, यस करेंगे। फैमिली इनकम तीन लाख रुपए से कम है, यस करेंगे। इसके बाद चेक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा कंग्रेचुलेशन, आप इस स्कीम के लिए एलिजिबल है। इसके बाद आपको अपना डिटेल्स फिल करनी होगी, जैसे कि फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, एक ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, अपना डेट ऑफ बर्थ, अपना आधार कार्ड नंबर। अगर कोई डिसेबिलिटी है तो यस करेंगे, वरना नो रख देंगे। इसके बाद Aadhaar personal details, number of sibling यानी आप कितने भाई बहन है, इस पे आप अपना परमानेंट एड्रेस फिल करेंगे। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और करंट एड्रेस सेम है तो आप इसको टिक कर देंगे। यह सेक्शन कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आपको अपना एजुकेशन डिटेल्स देनी होगी, तो इसके लिए आप अपना प्रेजेंट क्लास चूज करेंगे, प्लस आइकन पर क्लिक करेंगे, ये ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे डिटेल्स फिल करनी है, जैसे कि board name, state name, district name, institute name, passing year, या फिर आपको कितना मार्क्स मिले हैं, टोटल मार्क्स कितने थे। इसके बाद सेव करेंगे। लास्ट क्लास डिटेल्स कंप्लीट हो चुकी है। अब आपको प्रेजेंट क्लास डिटेल्स फिल करनी होगी। प्लस आइकन पर क्लिक करेंगे, इस पे आप डिटेल्स फिल करेंगे। इस पे भी आपको अपना बोर्ड का नेम, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, इंस्टीट्यूट नेम और पासिंग ईयर चूज करना है। इसके बाद सेव करेंगे। एजुकेशन डिटेल्स कंप्लीट हो जाएगी। इसके बाद आपको फैमिली मेंबर्स की डिटेल्स फिल करनी होगी। आप ऐड फैमिली पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप अपना फैमिली मेंबर के नेम डालेंगे, इसको एनुअल इनकम डालेंगे, रिलेशन चूज करेंगे, उसके क्वालिफिकेशन और ऑक्यूपेशन चूज करेंगे और सेव पर क्लिक कर देंगे। अगर और भी फैमिली मेंबर्स है तो आप ऐड फैमिली पर क्लिक करके उन्हें ऐड कर सकते हैं। इसके बाद save and continue, family members details complete हो जाएगी। इसके बाद आपको अपना डॉक्यूमेंट्स अपलोड करनी होगी। तो आप पहले आप अपना पासपोर्ट साइज एक फोटो अपलोड करेंगे। फोटो आप पीडीएफ या फिर जेपीजी पे अपलोड कर सकते हैं। मैक्सिमम फाइल साइज आप वन एमबी तक की रख सकते हैं। ब्राउज पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे। जिस बैंक अकाउंट्स में आपको Scholarship चाहिए उसका पासबुक या फिर कैंसिल चेक आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। इसके बाद save and continue, documents upload हो जाएगी।
सभी
इसके बाद आपको अपना बैंक डिटेल्स फिल करनी होगी जिसपे आपको Scholarship लेनी है। तो आप यहाँ पे ऐड बैंक डिटेल्स पर क्लिक करेंगे। अगर फादर या फिर मदर का बैंक अकाउंट है तो आप उसका नेम यहाँ पे डाल देंगे और यहाँ पे आप अपना अकाउंट नंबर डालेंगे।
बैंक।
यहाँ पे आईएफएससी कोड, इसके बाद बैंक नेम और ब्रांच नेम डाल के सेव करेंगे। बैंक डिटेल्स सेव हो जाएगी। इस बाद यहाँ पे आपको अपना और अपना फैमिली के बारे में कुछ बताना होगा तो आप यहाँ पे टाइप कर देंगे। इसके बाद टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करेंगे और प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे। आपके सामने कंप्लीट एप्लीकेशन आ जाएगी जो आप एक बार चेक करेंगे और अगर आपको सब कुछ सही लगता है तो आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। आपकी एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगी। इसके बाद आपके एप्लीकेशन को वेरीफाई किया जाएगा और उसके बाद आपका Scholarship अमाउंट आपका बैंक अकाउंट पे क्रेडिट कर दिया जाएगा। इसके बाद आपकी एप्लीकेशन के स्टेटस देखने के लिए आप इसी वेबसाइट पर आएंगे, अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड डाल के लॉगिन करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा अप्लाई Scholarship, तो आपके सामने सारे स्टेटस आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो चुकी है। यहाँ से आप और भी Scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपका प्रोफाइल के अकॉर्डिंग आप कौन कौन सी Scholarship के लिए एलिजिबल है वो चेक करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। मैच Scholarship, तो आपके सामने सारे स्कॉलरशिप्स के एक लिस्ट आ जाएगी जिसमें से आप किसी भी Scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस पे आप यहाँ पे अमाउंट देख सकते हैं कि Scholarship पे आपको कितना अमाउंट मिलेगा। फर्स्ट क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट्स इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे स्कॉलरशिप्स के स्कीम्स मिलती है, किसी में भी आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों I hope आप लोगों को ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर आपका भी एलिजिबिलिटी मैच होता है तो आप ये Scholarship apply कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड के साथ जरूर share करना, वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल पर नया हो तो Subscribe जरूर करना, क्योंकि इस चैनल पर ऐसा इंटरेस्टेड वीडियोस आता रहता है। तो चलेगा आज के लिए इतना ही, मिलता है आप लोगों से किसी ऐसे इंटरेस्टेड वीडियो में।